पूरो मुख्यमंत्री मनहोरलाल के गोद लिये गाउं क्योडक में अब कोई भी राजनितिक प्रोग्राम नहीं होगा और नए ही किसी नेता का होल्डिंग वेब बैनर गाउं में लगने दिया जाएगा ये हम नहीं कहे रहे बलकि धरने पर लगे ये बैनर और क्योडक वाश लिया था और पुलिस को स्रेंडर कर दिया था पुलिस ने इस मामले में हमलावर लड़के की मा को गिरिफ्तार किया हुआ है ग्रामिनों का कहना है कि रमन यानि हमलावर लड़के की मा का कोई कसूर नहीं है ग्रामिन उसी समय से लड़के की मा की रिहाई के लिए प्रियास किसी भी ने था कि गाओं में नो एंट्री है कोई राजूंतिक प्रोग्राम में होना देगा क्या करण तो यह है जी अमारे गाओं में एक लड़का है रमन उसकी मां को गिरिफतार किया गया है बिना किसी करण के लड़के ने अपनी गिरिफतारी दे दी जो भी हुआ था उस लेकिन पुलिस परशाषन अपनी मनमानी कर रहा है बस उसी का विरोध है जी अग बेट्टे के कोई पक्समेनी चलो जो हुआ पुलिस परशाषन अपनी हिसाब से कार्या करेगा लेकिन मा को छोड़ दो हमारी तो यही मांग है पूरे गाओं की मांग है और इतना रोज है क कि अब ना तो कोई नेता किसी नेता का प्रोग्राम होगा और ना ही कोई बैनर लेगेगा किसी भी पार्टी गा तो आप लग अंजी बिलकुल और दरना भी बिना निश्चित समय के अभी तब तक चलेगा जब तक हमारी मांगे नहीं पूरी होगा देखे यह लगबग एक गाउं का एक लड़का और उसने अपनी बेहन की जो हत्या का मामला उसके उपर दर्ज होगा था उस लड़के ने सरेंडर भी कर दिया था और सारी जिम्मेदारी अपने उपर ले ले ली थी लेकिन उसके तुरंत बाद मतलब पुलिस ने दबाओ में मैं तो यह कहता हूँ अपने लीप अपोती करने के लिए बिल्कुल गंटे दो गंटे का जिस हमें ने दिया उसकी मा को भी गृफतार कर लिया देखे मैं एक चीज कहना चाहूँगा इस दुनिया में जो कानून बनते हैं वो कोमन सेंस के आधार पर बनते हैं अगर हम किसी रिस्ते की बात करें फिर तो मा वह होती है जिसके जिसकी मनता पर और जिसके प्यार पर कोई सवाल नहीं उठा सकता हो क्या एक माँ सबसे जादा दुख उस लड़की के मरने का अगर किशी को हुआ होगा तो उसकी माँ को हुआ होगा तो ना मीडिया को ना पुलिस को ना सरकार को उतना हुआ वा जितना उसकी माँ को हुआ पहला तो दुख उसकी माँ के साथ ही है दूसरा उस लड़की को मारने जो आरोप जिसके उपर है वो उसके खुद उस मां के इकलोते बेटे पर आप समझे क्या कोई मां इकलोते बेटे को कह सकती है जापनी बहन को बारते हैं वो बिल्कुल बेगुना मतलब वो पहले से दुखी थी और पुलिस ने अपने दबाव को हटाने के लिए उसको बिनाक कानून कुछ और है तो हमारी मां कठोड़ता से यह है कि पूरे गुस्सा है समाज में मुखेता युवा वर्ग में बहुत गुस्सा है और सरकार को आने वाले चुनाओं में इसकी इसका खाम्याचा साथ भुगतना पड़ेगा और हम कहते हैं अतिस सिग्र एक इंटरनल जा पर इतने बुरे बुरे लगा दिया अपने बेट्टे को यह बोला और एक दम से मालो दो गंटे के अंदर इसको और पुलिस के उपर गी उसकी प्रशाशन के पास उसकी मां के उपर या तो पहले से भी कहीं केस चल रहे हो या कुछ भी हो रहा है एक दम से दो गंटे के अंदर ही कौन सा दबावा आ गया इनके पर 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 अपने उपर से इन्होंने मतलब यह अपनी तरफ से कर दिया भी आमने आरैश्ट कर लिया यह का देखा कि वह पने गर भी प्रशार है उसका क्या पड़ा ही और उसकी मा इस्के माँ को तो अब दहल और प ब्रशाशस चोटा प्रशाशन हम बड़ा वी प्रशान करेंगे इसको और इसका का म्याज़त सरकार को भूगतिः माऑन बभी जैसे मिले और पता नहीं सरकार या तो इस गाहों को या मालो यूवा वरक को हलके में ले रही है या अपना मतलब कुछ ऐसा करी आप पर दबाव पर सासन के उपर उनका चलता है मतलब गाहों की अपरी चलाना चाथते हैं कुछ तो मैं तो यह कहता हूँ कोई भी राजनीती पारिटी है जो अमारा साथ देगे हमारे साथ खड़ी रहेगी तब ठीक है नहीं तो हम हर एक सरकार के रिधार पूरे गाउं का निरना जी पूरे गाहों का पूरे समाज का च्छ प्रसासन के पास बहुत लेकिन जब उनकी शनवाई नहीं हुई यह उनको इग्नोर के जा रहा है कि चलो कोई बात नहीं है दो च्यार दिन आएंगे और चले जाएंगे उसके बाद हमने एक ठोर निन लिया और यह सरकार को चेतावनी भी है कि धरने को आप छोटा या कम मच समझें उसके बाद यह हाईवेज हो इसको भी हम जाम करेंगे और अभी आने वाले विदान सबके चुनाव है तो हमारे जितने भी गाउं है आसपडोस के और 36 ब्रादरी 35 तिस गाउं है आसपडोस के वह सभी चुनाव का भाईश कार करेंगे एक पोलिंग मचीन तक एक बुथ एजेंट तक यहां पर बैठने नहीं देंगे यह हमारी सरकार को चेतावनी दिया है मैं क्या पूरा गाउं और पूरा समाज इसको बेकसूर मानता है और इसलिए समाज के जो भावना है इसलिए ही जुड़ी है क्योंकि वह बेकसूर है हमने कभी जिसने यह किया है उसको तो हमने कभी पक्स भी नहीं लिया एक बेकसूर को 45 दिन से ग्रिफतार करना बिना किस जाच के बिने किसी उसके इन्वोल्मेंट के उसका तो कसूर बस यही है कि उसके उनने इन उलादों को जनम दिया है उसके लाव उसको कोई कसूर नहीं देखे जो क्योड़ का है वो लगवोग 10-12,000 वोटों को गाउं हो और लगवोग 80% सुरू से ही अब से नहीं सुरू से बीज़ेपी को ही देते आए हैं अब ये पिछे लोग सबक चुनाव था इसमें बीज़ेपी को दी लेकिन उस वोट देने को कोई बेनिफिट है गाउं गाउं ही रखता है अगर गाउं और समाज ने बाइसकार्प कर दिया तो यहां एक पलवोट वीज़ेपी को नहीं है कुलविंदर है तो रमन के परिवार से होगा हां जी रमन का भाई हो ताउगा लड़ता है ताउग करेब डेड मीना पहले ये जो आच्छ हुआ था रमन ने खुद उसने गिर्वतारी दे दिया और फिर भी उसकी मा बेकसूर है उसको उसी दिन एक गंटे बादर रैट कर लिया गया उसकी मा बेकसूर है जी रमन की मा को रिया करो और खिलाल वह मौके पर पांच भी है अगर सुनवाई नहीं होई जी तो फिर बाद में जाम किया है हमारे लिए रोड़ जाम करेंगे तो पलिस्की तथैक कुछ है एक बास सूचो किसी ने कराइम कर दिया और इसना में लिया भी मैंने कर आप अगर उसमें इन्वोलमेंट कि शोर कि पुलिस लेगरिया करने तो सीधा-सीधा नियों लेगरिया जाने में खाम-खाई कर रहे हैं या तो नहों कुछ लालत है या फिर किसी का दबाव मैं का ऐसा काम कर रहे हैं लेकिन यह इतना बड़ा गाहूं और आसपास में जो यू रोस है नहीं बहुत ही मतलब इमांदार हैं और बहुत शरीफ है अमीता जी अमीता जी तो मेरा तो बस यही बाव है जी जो सरकार भी इसमें कड़ी ना कड़ी माना भी फलिशियों दिख रही है अगर सरकार चाव है तो परसासंते कैस के वह साफ सुद्धा देखो अगर उसने कबूल कर लिया भाई उसने बित्र ले जो कुछ भी करोवा लेको कानूनी करवाई ये करवा पनी लेकिन जो निर्दोस है उसने कम तकम छोड़ो सिर्फ इतना है और स्वामति पूर्वों की उदर रहना रहेगा निस्चित काली इसमें कोई वानी है अच्छे सरकार अगर कोई ऐसा क कारण अपने जो ए लचर पचर कानून तो हैं अगर किसी एक कानून बने दे गुजरात मनें कानूने कर पर यह कर लिया सब्सक्राइब लेकिन कड़ी ते कोई रिस्पोंस नहीं मिल रहा ठीक है तो लो नहीं तो कहते हैं भई यहां कोई बात नहीं देखांगे करांगे लेकिन माना तो कड़ी कोई सब्सक्राइब अगर आप किसी बत्चा ने कर दिया इसका मतलब कर दिया जायजति प्लिस का इसमें चीज कहनी है कि लड़का नहीं जो कमिट करें जो गटना करें उसके बाद फोन करें अपनी माँ को अच्छे चीज बताओ एक नाबाली की लड़का सबसे पहले कुछ भी गटना करागा फोन माँ पर करें मने युक आपां भी कराएं चीज तो इसका मतलब युँआ उसकी माँ सामिला उसमें आप कुछ भी क सबसे दुखी को इंसान है तो वो मा है और इस व्यवस्था के कान उसकी माँ और जादा पीडित करी जाए यह पाप है मारी नजर में तो यह पाप है पाइक दिन भोगना पड़ा गई सरकार को जाएं तो जी एक को बात कहूंगा पुलिस परसासनता है और आप सरकार तक ममारी वाजब पंचा हो कि यह मतलब संती प्रिया जो जारन है नहीं यू एनिस्टि काल तक संती प्रिया नहीं रहेगा यह कब आशनती प्रिया हो जग जारन खेर प्रिया यह इसके मतलब इसका समदान जल्दी करो आगर नहीं जल्दी होया तो उसके बाद मतलब क्या यह एक छोटी चिंगारी है कब बयां कर आपके रूप अबी पता को चोटी बात निया को अरेस्ट करuse जो इसने माह को है वना बेटी को भी खो दिया और इपने बेटी को भी खोंग दिया उसको मारी मतलब समय चारिक जरूरती और वहां पत्थरों में सिर मार रही हो तो यह तो कानून की और सरकार की सबसे बड़ी गलती है जी और इसका जल्द से जल्द समधान क्या जाए अगर नहीं समधान हुआ तो जो भी आगे कारवाई होगी उसके वह खुज मिवार होंगी संधीप कुमार संधीप कुमार के साब क्या कर अब याग करते लिए उद्या यह शौयना से बर बार फोट माइं और लिए साथ सब्सक्राइब करें लड़की बगाना चाहिए इसका बहुत तकड़ा हुआ रही बात पुलिस पर शासन कीजी कलमा मुरे लगान लग रहे ते या तियारी कर रहे हैं जद भी पुलिस्त है सब्सक्राइब करें लगाना में भी प्रैसर रहे हैं उन्हें पांच चक्र लगाए लिए उरा एक है तो यू भी गल्त बेटके जी गल्त तो जदो आगा ने जी उनने भी दीख जागा और सरकार ने भी दीख जागा जी यू रोड नी फूल आगा जी